बच्चो आज मैं आपको एक नई कहानी सुनाऊंगा इस कहानी का शिर्षक है बंदर का इंसाफ एक बार की बात है दो बिल्लियां आपस में एक रोटी के टुकड़े के लिए लड़ रही थी पहली बोली ये मेरी है मेरी मैंने इसे पहले उठाया है पहली बिल्ली ने कहा लेकिन मैंने पहले इसे देखा था ये रोटी मेरी है जब वो दोनों बहस कर रही थी तबी एक बंदर वहां से गुजर रहा था बिल्लियों ने बंदर से कहा कि वो उनका जगड़ा हल करे बंदर ने सहमती देकर रोटी के दो बराबर टुकड़े कर दिये लेकिन बात में बंदर बूला ये दोनों टुकड़े तो बराबर ही नहीं है ये कहकर उसने एक टुकड़े में से एक छोटा हिस्सा खा लिया लेकिन दोनों टुकड़े फिर भी बराबर नहीं थे तो उसने एक टुकड़े में से फिर दुबारा एक टुकड़ा खा लिया फिर क्या था था कि देर बाढ रोटी के बहुत चोटे चोटे दो ही टुकडे सेस रह गए तो बंदर बोला इतने चोटे टुकडे तुhारे किस काम के बिल्ली ओ ये कहते हुए वो दोनो टुकड़ों को भी खा गया तो बच्चो इस कहानी से हमें क्या सिख्षा मिलती है इस कहानी से हमें ये सिक्षा मिलती है कि दो अब्यक्तियों के जगड़े में फाइदा हमेशा तीसरा उठाता है बच्चो आपको ये कहानी उच्छी लोगी हो तो इसको लाइक करें, सेर करें और सब्सक्राइब करें